नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र कर्नाणी krishna plant care में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों December का महीना चल रहा है और इस महीने में दोस्तों आप विंका रोज की ढेर सारी कटिंग लगा सकते हो। दोस्तों विंका रोज के अंदर हाइब्रिड आता है, देसी आता है। देसी की वैरायटी तो दोस्तों आराम से लगा सकते हो। आज का दोस्तों वीडियो मेरा hybrid vinca rose का है, जिसके अंदर दोस्तों आप ढेर सारी विंका रोज की कटिंग आराम से घर पर लगा सकते हो और इसके अंदर दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों ये नर्सरी बेसिस पे वीडियो है तो वीडियो को पूरा देखिए। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, ये जितने भी प्लांट्स आप देख रहे हो सारे के सारे मैंने कटिंग द्वारा ही ग्रो किए हैं। कटिंग के लिए दोस्तों बस आपको इतना करना है, जितने कलर की आप विंका रोज लगाना चाहते हो उसकी आपको कटिंग आपको चाहिए होती है। आप कहीं से भी आस पड़ोस से जहां से भी आपको कटिंग मिल सके वो कटिंग ले आइए। साइज़ की कोई मायने नहीं रखती, तीन इंची, चार इंची या दो इंची भी इसकी कटिंग लग जाती है। और दोस्तों इस टाइम पे जिस ट्रिक से मैं आपको बताऊंगा उसके अंदर आपको पूरा पूरा पौधा दोस्तों आसानी से तैयार हो जाएगा। मिट्टी की बात करें तो दोस्तों मैं ले रहा हूँ रिवर सैंड अस्सी परसेंट और बीस परसेंट दोस्तों गोबर की खाद है जो कि सड़ी हुई है, दो साल पुरानी है। इसकी जगह अगर आप खाद दो साल पुरानी नहीं है तो दोस्तों आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हो। इसके मिक्सचर को दोस्तों अच्छे से मिक्स करना है, फिर दोस्तों हमारे को विंका रोज की कटिंग लगानी है। जहाँ तक पोट की बात है तो दोस्तों किसी भी साइज़ के आप पोट ले सकते हो, लेकिन मैं दोस्तों नर्सरी बेसिस पे वीडियो है तो दोस्तों ये सिकोरे में ही कटिंग लगाता हूँ। जितने भी सिकोरे होते हैं उसके अंदर कटिंग लगाते रहते हैं। जब ये कटिंग तैयार हो जाती है तो सिकोरे से अलग कर लेते हैं। और साथ में दोस्तों ये ट्रे ली है मैंने जो कि सिकोरा रखने के लिए है। तो दोस्तों इसी के अंदर हम लोग आज कटिंग लगाएंगे। कटिंग दोस्तों मैंने पहले से काट रखी थी ताकि दोस्तों वीडियो लंबा नहीं हो सके। और इस कटिंग के अंदर दोस्तों सारे ही कलर है, अप्रोक्सीमेट जितने मेरे को कलर मिल सकते थे मैंने सारे ही कटिंग ले ली है। अब दोस्तों इसको पत्तियों को हमारे को नीचे से हटाना है। जितना दोस्तों पौधा हल्का होगा उतना ही आसानी से कटिंग लगेगी। तो नीचे से जो जो ज़्यादा पत्तियां होती है, बड़ी बड़ी पत्तियां होती है, उस सारों को हटा देंगे। ऊपर वाली दोस्तों पत्तियों को रहने देते हैं। कटिंग के लिए दोस्तों हमारे को नीचे की पत्तियों को हटाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जब हवा चलती है तो ये कटिंग ज़्यादा वाइब्रेट होगी और ज़्यादा वाइब्रेट होगी तो दोस्तों कटिंग के सक्सेस के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। इसीलिए दोस्तों जो भी कटिंग लगाते हैं सारे की पत्तियों को हटाया ही जाता है। और जो टेक्निक दोस्तों आज मैं आपको बता रहा हूँ उसके अंदर आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और दोस्तों मैं पूरे साल भर इसकी कटिंग लगाता रहता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आती। कुछ टिप्स को फॉलो करना पड़ता है। अगर आप भी जो टिप्स मैं बता रहा हूँ उसकी फॉलो करोगे तो दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। अब दोस्तों मैंने सारी कटिंग की पत्तियां हटा ली है। अब दोस्तों इसको लगाने का टाइम आ गया है। सॉइल मिक्सचर को दोस्तों अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर दोस्तों अगर आपके पास पोट है तो आप पोट में लगा लीजिए। मेरे पास सिकोरे है तो दोस्तों मैं इन सिकोरों में ही इसकी कटिंग लगा के दिखाऊंगा। और फिर दोस्तों इसका पानी का तरीका बताऊंगा कि हमारे को इसमें वाटरिंग कैसे करनी है। कटिंग दोस्तों कभी भी आप लो तो दोस्तों कटिंग काटने के बाद में उसी टाइम इसकी कटिंग को लगाया जाता है। ऐसा नहीं होता कि सुबह कटिंग ली और शाम को लगा ली, तो इस बात का ध्यान रखिए। इस कटिंग को जब भी लगाओ दोस्तों उसी टाइम पे लगाया जाता है।
मार्केट में अगर दोस्तों इस पौधे को लेने जाते हैं तो दोस्तों चालीस पचास रुपये तक लग जाते हैं, लेकिन दोस्तों घर पे हम आसानी से तैयार कर सकते हैं। और दूसरी दोस्तों घर पे तैयार करने का ये भी फ़ायदा होता है कि जो कलर हम पौधे में चाहते हैं उसी कलर की कटिंग लगा के उसी कलर का पौधा प्राप्त कर सकते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों बहुत फास्ट गति से हम लोग पौधा लगाते हैं। इसके अंदर रिवर्स एंड आसानी से दोस्तों इसके अंदर भर के और तुरंत उसके अंदर पौधे के अंदर जो कटिंग है वो हम डाल देते हैं, जिससे दोस्तों बहुत जल्दी तैयार होता है। और दोस्तों इसके अंदर लगाने के अंदर हमारे को 10 सेकंड भी नहीं लगते। अगर दोस्तों आप भी सिकोरे के अंदर लगा रहे हो तो कटिंग को कभी भी लगाओ, पूरे अच्छे से अंदर तक नीचे तक इसकी कटिंग जानी चाहिए। और फिर दोस्तों पूरे अच्छे से ऊपर तक इसको मिट्टी को भरा जाता है। और दोस्तों इस कैरेट को इसलिए ले रहे हैं ताकि दोस्तों हम जब पानी देंगे तो दोस्तों इसको ऊपर से कम देंगे, फिर नीचे से ज़्यादा देंगे। कटिंग के अंदर दोस्तों पानी की कमी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, इसके अंदर भरपूर पानी दिया जाता है। अगर हम भरपूर पानी देंगे तो जो दोस्तों अभी हमने पत्तियां छोड़ी है इस कटिंग के अंदर, तो दोस्तों एक भी कटिंग जो है वो मुरझाएगी नहीं। तो उससे दोस्तों इसके अंदर रूट बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जहां तक रखने के स्थान की बात है तो दोस्तों इस कटिंग को करीब आठ दस दिन के लिए छाया के स्थान पे रखेंगे, धूप बिल्कुल भी नहीं दिखाएंगे। और दोस्तों पानी की पूर्ति तो बराबर करते रहेंगे, सुबह शाम इसके अंदर स्प्रे की मदद से या नीचे से पानी देते रहेंगे तो दोस्तों ये कटिंग बिल्कुल सक्सेस हो जाएगी। और इस कटिंग में दोस्तों इसी सिकोरे के अंदर ही फ्लोरिंग स्टार्ट हो जाएगी। और करीब पंद्रह दिन के बाद में दोस्तों इसको बड़ी थैली के अंदर ट्रांसप्लांट कर लेंगे, जैसे हमारे पास नर्सरी वाली काली थैली होती है उसके अंदर पौधे लगा लेंगे। वीडियो के अंत में दोस्तों जो पौधे आज हमारे बाहर जाने वाले हैं उसकी वीडियो भी है, तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि दोस्तों मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। हम जो कटिंग तैयार कर रहे हैं और दोस्तों जो बाजार से अभी पौधा लाके जो हम घर पे लगाते हैं विंका रोज के, तो दोस्तों उस पौधे के अंदर और हमारे पौधे के अंदर दिन रात का अंतर होता है। क्योंकि दोस्तों जो हमने कटिंग ली है वो मदर प्लांट भी हमारे यहाँ का है, तो दोस्तों वो हमारे क्लाइमेट के अनुसार सूटेबल रहता है। और जो बाजार से लाते हैं दोस्तों वो बहुत जल्दी मर जाता है और बहुत से लोग शिकायत भी करते हैं, हम लोग विंका रोज के बाहर से पौधे लाते हैं और वो मर जाते हैं। वो इसी कारण से मरते हैं दोस्तों क्योंकि उसके मदर प्लांट को आदत नहीं होती हमारे क्लाइमेट में रहने की। तो दोस्तों हमारे क्लाइमेट में रहने के लिए दोस्तों हमारे क्लाइमेट की ही कटिंग लगानी चाहिए। अब दोस्तों मेरी सारी कटिंग लग चुकी है। अब दोस्तों इसको पानी देने का टाइम आ गया है। शुरू में दोस्तों हम इसको ऊपर से पानी देंगे अच्छे से, और फिर दोस्तों बाकी बचे पानी को नीचे इस कैरेट के अंदर डाल देंगे ताकि दोस्तों अच्छे से पानी लग जाए। अगर आप दोस्तों पोट में लगा रहे हो तो पोट को साइड से जहाँ पे आपके कटिंग लगाई है उसके बिल्कुल पास पानी मत डालिए, उसके नीचे से साइड से पानी डाल दीजिए ताकि दोस्तों ये कटिंग नहीं हिले, जिससे दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिल सके। आप जिस पॉट के अंदर दोस्तों कटिंग लगा रहे हो उसके अंदर इस बात का ध्यान रखिए, जब भी कटिंग लगाओ कटिंग के ऊपर बिल्कुल भी पानी मत डालिए, साइड से डालिए ताकि दोस्तों इसकी कटिंग नहीं हिले और आपको अच्छे से इसका रिजल्ट मिले।
ये कटिंग दोस्तों 15-20 दिन के अंदर ट्रांसप्लांट करने के लायक हो जाएगी। तो दोस्तों हम इसको ट्रांसप्लांट कर लेंगे और पानी दोस्तों इसके अंदर हम भरते रहेंगे। हमारी नर्सरी के अंदर दोस्तों पौधे तैयार होते रहते हैं और कम क्वांटिटी में तैयार होते हैं और जाते रहते हैं। अभी दोस्तों कुछ एक कस्टमर आया था, उसने इतने पौधे निकाले जिसकी वीडियो मैंने बना ली थी। आप देख सकते हो उसके अंदर कितने सारे पौधे गजेनिया के भी हैं, कोलियस के भी हैं, पोल्का डॉट प्लांट भी है और हाइब्रिड सदाबहार भी है। ये सारी कटिंग द्वारा तैयार किए थे। और ये दोस्तों हमारे गुलाब लाए हुए थे, एक ब्लैक रोज़ है, एक पर्पल कलर का रोज़ है, एक दोस्तों स्टारलाइट फाइकस है। तो दोस्तों ये था आज का मेरा वीडियो। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.